हेलो दोस्तों, फिर से एक नए वीडियो में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आरआरबी रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड का न्यू अपडेट के बारे में। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे ये जो अपडेट है आपकी रहने वाली है अगर आपने फॉर्म अप्लाई कर चुके हैं ज़ीरो फोर स्लैश दो हज़ार चौबीस बैच के लिए वेरियस कैटेगरीज ऑफ पैरामेडिकल में किसी भी पोस्ट के लिए फॉर्म अप्लाई कर चुके हैं। फॉर्म अप्लाई करने के पश्चात पता चल रहा है कि आपने फॉर्म में किसी न किसी प्रकार का जानकारी मिस्टेक कर दिया है, या तो आपने रजिस्ट्रेशन करते वक्त जानकारी को मिस्टेक किया है या एप्लीकेशन फॉर्म फिल करते वक्त। तो आप जानकारी को कैसे सही करेंगे, आज की इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी दिया जाएगा और आपको एडिट या करेक्शन का जो प्रोसेस होता है वो भी आपको बताया जाएगा। करेक्शन का डेट क्या रहने वाला है, क्या-क्या जानकारी आप एडिट कर सकते हैं, रजिस्ट्रेशन जानकारी आपका एडिट होगा या नहीं होगा, अगर एडिट नहीं होगा तो आपको क्या करना है ये भी आपको इस वीडियो के माध्यम से बताया जाएगा। अगर आपको फिर भी किसी भी प्रकार का क्वेरी होगा तो आप मुझे comment बॉक्स में comment करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं लेट ना करते हुए। सबसे पहले देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे करेक्शन करने से पहले आपको इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर लेना है, क्योंकि इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन में आपको बताया गया है कि आपको फॉर्म को कैसे करेक्शन करना है, करेक्शन का डेट क्या है ये भी आपको इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन में आपको मेंशन किया गया होगा या आपको देखने को मिल जाएगा। जैसे इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन ओपन करते हैं तो आपको इस प्रकार क्या करना है, आपको आ जाना है सबसे पहले इंपोर्टेड डेट के सेक्शन में। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको अप्लाई करने का जो डेट होता है वो आपका सत्रह आठ दो हज़ार चौबीस से सोलह नौ दो हज़ार चौबीस तक आप फॉर्म को फिल कर सकते हैं। करेक्शन करने का जो डेट होता है फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका स्टार्ट होगा सत्रह नौ दो हज़ार चौबीस से छब्बीस नौ दो हज़ार चौबीस तक आप इस फॉर्म को करेक्शन कर सकते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे फॉर्म में करेक्शन कर सकते हैं सारी जानकारी को, केवल आपको यहाँ पे आपका आरआरबी यहाँ पे चेंज नहीं कर सकते हैं और आपको मोबाइल नंबर और आप मेल आईडी चेंज नहीं कर सकते हैं। इसके अलावा जितने भी जानकारी होता है वो आप यहाँ पे सही कर सकते हैं और क्या-क्या जानकारी सही नहीं कर सकते ये भी आपको इसी वीडियो में बताया जाएगा। इसके पश्चात देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको मॉडिफिकेशन ऑफ एप्लीकेशन आपको करना क्या है, आपको पंद्रह नंबर में आपको आ जाना है। यहाँ पे आपको मॉडिफिकेशन या एडिट से रिलेटेड जो भी जानकारी होता है वो आपको यहाँ पे दिया गया है। सबसे पहले देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपको पहले नंबर में बोला गया है कि आफ्टर the final submission अगर आप यहाँ पे कर देते हैं, आपका ऑनलाइन जो फॉर्म होता है फाइनल सबमिट कर देते हैं, इसके बाद अगर आप फॉर्म को एडिट करेंगे तो इसके लिए आपको दो सौ पचास रुपया देना होगा, जो कि आपका नॉन रिफंडेबल होगा। मतलब आप इस फीस को रिफंड नहीं ले सकते हैं। इसमें भी आपको बोला गया है कि आप mail ID mobile number change नहीं कर सकते हैं और आरआरबी चेंज नहीं कर सकते हैं। इसके अलावा अदर जो भी जानकारी होता है वो आप यहाँ पे सही कर सकते हैं। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको फ़ीस पेमेंट करना मैंडेटरी है। अगर आप फ़ीस को पेमेंट नहीं करते हैं तो इन केस में आपका जो फ़ीस होता है वो आपका फीस नहीं, पेमेंट नहीं करेंगे तो आपका जो फॉर्म होता है वो आपका रिजेक्ट हो जाएगा या एक्सेप्ट नहीं होगा। आपका जो फॉर्म होता है वो आपका करेक्शन करेंगे तो आपका करेक्शन होगा नहीं, जैसे का तैसे रह जाएगा। यहाँ पे आपको बोला गया है जो कैटेगरी होता है, जैसे कि एस टी एस सी हो गया, जनरल हो गया, ओबीसी हो गया, ई डब्ल्यू एस हो गया, इन सारे कैटेगरी का जो फीस होता है वो आपका लगने वाला है दो सौ पचास रुपया। तो आपको ये ऑनलाइन मोड में आपको फ़ीस को जमा करना होगा। अगर आप इन केस अगर आपका फ़ीस जमा नहीं होता है या आपका फेल हो जाता है, आपका जो फ़ीस पेमेंट करते हैं वो आपका किसी कारण से आपका फेल हो जाता है, ट्रांजैक्शन आपका सक्सेसफुली नहीं होता है, इस इस केस में आपका जो फॉर्म होता है वो आपका एक्सेप्ट नहीं होगा, रिजेक्ट हो जाएगा। आपको यहाँ पे क्लियरली मेंशन कर दिया गया है कि आपका जो फॉर्म होता है वो आपका एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। ऐसे ही अदर जो कैटेगरी होता है सिमिलर आपको क्या करना है, अदर जो कैटेगरी होता है इनके लिए भी सेम नियम लागू होता है। तो आपको इन बातों का ध्यान रखना है। इसके बाद आप ऊपर की स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे इधर का जो भी नियम होता है वो आपका सेम रहने वाला है। और यहाँ पे आपको करना क्या है, देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे एक से ज़्यादा आपको फॉर्म अप्लाई नहीं करना है। यहाँ पे आपको फिर से बोला गया है कि आपका करेक्शन का जो डेट होता है वो आपका सत्रह नौ दो हज़ार चौबीस से सोलह नौ दो हज़ार चौबीस तक आप फॉर्म को करेक्शन या एडिट कर सकते हैं। इसके पश्चात आपको यहाँ पे अगर आपका फॉर्म आप डबल अप्लाई करते हैं, मैंने फिर पहले ही बताया है कि अगर आप फॉर्म डबल अप्लाई करते हैं, पहले से अगर आपने एक फॉर्म अप्लाई कर रखा है, फिर से अगर आप यहाँ पे दोबारा फॉर्म अप्लाई करते हैं न्यू रजिस्ट्रेशन करके, तो इस केस में भी आपका जो फॉर्म होता है वो आपका रिजेक्ट हो जाएगा। तो आपको ये जो नोटिफिकेशन होता है इसको आपको क्या करना है, रीड कर लेना है। सोलह नंबर का जो नोटिफिकेशन होता है इसको आपको ज़रा सा रीड कर लेना है। अब चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं बताता हूँ करेक्शन का जो प्रोसेस होता है वो आपका कैसे रहने वाला है। देखिए दोस्तों, यहाँ पे फॉर्म को करेक्शन या एडिट करने के लिए सबसे पहले आपको करना क्या होगा, इसका ऑनलाइन अप्लाई पोर्टल में आना होगा, जहाँ से आप इस फॉर्म को फिल करते हैं या इस फॉर्म में जहाँ से आप सारी जो जानकारी होता है यहीं से आपको प्राप्त होने वाले हैं। जैसे कि अगर आप नोटिफिकेशन वगैरह डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ से आप नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। फॉर्म को एडिट या करेक्शन करना है तो इसके लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ पर अप्लाई वाला जो लिंक होता है यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा। इसके पश्चात आपको ऑलरेडी हैव एन अकाउंट में आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। इसके पश्चात आपको यहाँ पर आपका जो मोबाइल नंबर होता है वो आप इस वाले बॉक्स में फिल करेंगे, पासवर्ड आप यहाँ पे फिल करेंगे और आपको ये कैप्चा कोड को इस वाले बॉक्स में फिल करके सिंपली आप लॉगिन में क्लिक कर देंगे। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे आप जैसे लॉगिन हो जाते हैं तो आपको इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। सिंपली आपको my application वाला सेक्शन में आ जाना है। यहाँ पे ऑन गोइंग जितने भी रिक्रूटमेंट होते हैं वो आपको देखने को मिल जाएगा। सबसे पहले नंबर में देखेंगे तो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा पैरामेडिकल। सिंपली आपको फॉर्म को एडिट या करेक्शन करने के लिए आप यहाँ पे डिक्लेयर करेंगे। डिक्लेयर करने के पश्चात आप नेक्स्ट में क्लिक कर देंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे इन केस आपका कुछ इस टाइप से जो नोटिफिकेशन होता है ये आपका शो होता है। यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस टाइप से अगर आपका नोटिफिकेशन शो होता है तो इसका मतलब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका जो फॉर्म होता है अभी एडिट नहीं कर सकते हैं, करेक्शन का डेट में ही एडिट कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको करना क्या है, यहाँ पे आपका जो फीस होता है वो आपको पेमेंट कर देना है। जैसे एप्लीकेशन हिस्ट्री में आएंगे और आपका जो भी यहाँ पे जो फॉर्म होता है वो आपको देखने को मिल जाएगा।
और आपका जो फीस होता है वो आपको पेमेंट कर देना है। फ़ीस पेमेंट करने के बाद आपको करेक्शन का जैसे विंडो ओपन होगा उस बीच में आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको करेक्शन कर लेना है। अभी देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर आप फीस को पेमेंट नहीं करते हैं तो आपका फॉर्म अधूरा माना जाएगा। करेक्शन या एडिट का डेट में आप फॉर्म को कुछ भी सुधार या एडिट नहीं कर सकते हैं। इसीलिए अगर आपने फॉर्म को फाइनली सबमिट कर दिए हैं तो आपको फीस को भी पेमेंट कर देना है। कि दोस्तों, यहाँ पे अगर आप फॉर्म को फाइनली सबमिट नहीं किए हैं, इस स्थिति में आपको करना क्या है, यहाँ पे डिक्लेयर बॉक्स में क्लिक करना है और आप यहाँ पे नेक्स्ट का जो बटन होता है यहाँ पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट में आप जैसे क्लिक करेंगे इसके बाद आप सारी जानकारी को एडिट कर पाएंगे। पर्सनल डिटेल हो गया, अदर डिटेल हो गया, एजुकेशन हो गया, फोटो एंड सिग्नेचर और आपका जो भी प्रेफरेंस होता है वो आप यहाँ पे जानकारी को सही कर सकते हैं। एक एक करके आपको सारी जानकारी को सही कर लेना है। अब क्या-क्या जानकारी आपका एडिट नहीं होगा ये मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे सबसे पहले आपका डीओबी हो गया, आपका फादर का नाम, माताजी का नाम, नेशनलिटी आपका हो गया, ये सारी जानकारी आप चेंज नहीं कर सकते हैं। मोबाइल नंबर, मेल आईडी, ये सब आप चेंज नहीं कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन करते वक्त जितने भी जानकारी होता है वो आपका सही नहीं होगा, वो आपका करेक्शन नहीं होगा एडिट या करेक्शन के डेट में भी। तो उसके लिए आपको क्या करना है ये भी मैं आपको बताऊंगा। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जो भी जानकारी आपको एडिट करना है उसमें आपको क्लिक करना है। जैसे कि एजुकेशन में अगर आप चेंजेस करना चाहते हो तो आप सिंपली एजुकेशन में क्लिक करेंगे। इसके पश्चात आपका जो भी एजुकेशन होता है वो आपका खुल के आ जाएगा। एडिट का आइकन आपको देखने को मिल जाएगा कुछ इस टाइप से, इसमें आपको क्लिक करना है। Then यहाँ पे आपको ऊपर के स्क्रॉल करना है। यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा एजुकेशन क्वालिफिकेशन, जो भी चेंजेस करना है, जैसे कि आपको डिस्ट्रिक्ट चेंज करना है डिस्ट्रिक्ट चेंज कर सकते हैं, स्टेट चेंज करना है स्टेट चेंज कर सकते हैं। अपडेट में क्लिक करेंगे आपका अपडेट हो जाएगा। ऐसे ही देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे अदर जो भी यहाँ पे चेंज करना चाहते हैं अदर डिटेल, या आप यहाँ पे फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर में चेंज करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे अपलोड प्रोफाइल पिक्चर आप यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। देख सकते हैं आपको कुछ इस टाइप से ऑप्शन आ जाएगा, जैसे फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर चेंज करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे कर सकते हैं। करने के पश्चात आपको यहाँ पे डाटा को सिंपल सेव करना है। सेव करने के पश्चात आप यहाँ पे नेक्स्ट में क्लिक कर सकते हैं। इसके बाद ऐसे ही देखिए, अगर आपको पर्सनल डिटेल, डिटेल में चेंज करना है तो इसके लिए आप यहाँ पे पर्सनल डिटेल में जाएंगे और वहाँ से आप जानकारी को सही कर देंगे। तो इस प्रकार आपको क्या करना है, आपका जो फॉर्म होता है वो आपको सही कर लेना है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर आपने फॉर्म को फाइनली सबमिट कर चुके हैं तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, करेक्शन का जो डेट होता है उसका वेट करना होगा। करेक्शन का डेट में आप लोगों को फॉर्म को एडिट या करेक्शन कैसे करना है उसका भी वीडियो लेके आऊँगा। इसीलिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लेना है ताकि जो भी अपडेट होगा आप लोगों को सबसे पहले मिलेगा। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे जो भी कैंडिडेट ने रजिस्ट्रेशन में किसी भी प्रकार का जानकारी को मिस्टेक किया है तो उसके लिए आपको न्यू रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, पर वे कैंडिडेट न्यू रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं जिन कैंडिडेट का, जैसे कि देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर आपका नाम में मिस्टेक है, मैट्रिकुलेशन का जो नाम होता है उसमें अगर आपका मिस्टेक है, ऐसे ही आपका डीओबी में मिस्टेक है, जेंडर में मिस्टेक है, फादर का नाम में मिस्टेक है, मतलब कि आपने रजिस्ट्रेशन करते वक्त जो भी जानकारी आपने फिल किया है ये अगर आपका मिस्टेक है, कोई भी जानकारी ज़रा सा भी मिस्टेक है, जैसे कि आपका फादर का नाम में राजा है और आपने राजू टाइप कर दिया है तो यहाँ पे भी आप न्यू फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं होगा। डीओबी में अगर आपने 2002 की जगह में 2005 पाँच डाल दिया है तो भी आप न्यू फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, पर यहाँ पे भी आपका कंडीशन रहने वाला है। करना क्या होगा आपको यहाँ पे mail ID mobile number change करना होगा और यहाँ आपको आधार के जगह में आपको करना क्या होगा, I do not have Aadhaar में क्लिक करना होगा और अदर जो डॉक्यूमेंट होता है वो आपको करना क्या होगा, यहाँ पे अपलोड करना होगा। जैसे कि आपको आईडी प्रूफ में देखने को मिल जाएगा मल्टीपल, इनमें से कोई भी एक आईडी प्रूफ आप सेलेक्ट करेंगे, डॉक्यूमेंट का नंबर देंगे, इशू अथॉरिटी का नाम देंगे, प्लेस देंगे और आपको क्या करना है, न्यू रजिस्ट्रेशन कर लेना है। तो इस प्रकार आप यहाँ पे फॉर्म को सही कर सकते हैं। तो I hope आप लोगों को जानकारी पसंद आया होगा, वीडियो पसंद आया होगा। जानकारी पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर करेंगे। किसी भी प्रकार का क्वेरी के लिए मुझे comment बॉक्स में comment करें।